हेलो स्टूडेंट्स, चलिए स्टार्ट करते हैं miscellaneous exercise on chapter number 10 का क्वेश्चन नंबर 18 देखते हैं क्या है। इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है ये, एग्जाम्स में पूछ लिया जाता है, ठीक है। Find the image of the point three comma eight with respect to the line x plus three y equal to seven, assuming the line to be a plane mirror. क्या कहा है यहाँ पे, थ्री कॉमा टू पॉइंट की इमेज हमने फाइंड आउट करनी है और जो x plus three y equal to seven है ना लाइन, ठीक है, उसको प्लेन मिरर आपने एज्यूम करना है। देखो भाई, मान लिया कोई भी पॉइंट है P, ये है थ्री कोमा एट, ठीक है, और यहां पे ये लाइन है हमारी क्या है, x plus three y is equal to seven, इसको मिरर मानना है, तो इसकी इमेज कहां बनेगी, यहां पे। ये मान लिया हमारी क्या बन रही है इमेज, ये मान लिया A है, इसके पॉइंट एज्यूम कर लिए हमने A कोमा बी, ये P पॉइंट था, ये A पॉइंट। P पॉइंट की इमेज जो है वो कहां पे बन रही है हमारी, A पे बन रही है। A के पॉइंट मान लिए हमने A B। हमने अब क्या फाइंड आउट करना है, A और B की वैल्यू फाइंड आउट करनी है, ये पॉइंट फाइंड आउट करने हैं कि कहां पे उसकी इमेज, P की इमेज बनेगी, ठीक है। अब देखो ध्यान से कैसे करेंगे हम इसको। सबसे पहले इसकी P A P, P A या फिर AP की स्लोप हम फाइंड आउट कर सकते हैं, बिल्कुल इजीली है। इस लाइन की भी स्लोप हम फाइंड आउट कर सकते हैं, बिल्कुल सिंपल है। तो दोनों की स्लोप क्या होगी, दोनों की स्लोप की मल्टीप्लिकेशन इक्वल टू माइनस वन होगी या नहीं होगी, दोनों एक दूसरे के परपेंडिकुलर है। तो ये काम कर लेते हैं सबसे पहले। तो सबसे पहले क्या लिखेंगे हम, स्लोप ऑफ लाइन क्या है हमारे पास, x plus three y equal to seven. तो यहाँ पे y is equal to m x plus c की फॉर्म में लेके आओ, three y is equal to minus x plus seven और y is equal to क्या हो जाएगा, माइनस का one by three x plus seven. Clear. तो m की वैल्यू क्या आ गई यहाँ पे, m one is equal to मान लिया क्या आ गई, वन बाय माइनस का वन बाय थ्री। ये फर्स्ट स्लोप आ गई हमारे पास। अब हमें चाहिए AP की स्लोप, AP लाइन की स्लोप। तो यहां पे क्या लिखेंगे, स्लोप ऑफ AP कैसे निकलेगी, y two minus y one upon में x two minus x one करके। तो वो आ जाएगी मान लिया m one is equal to b minus eight upon में a माइनस थ्री, ठीक है। तो यहां पे अब क्या लिखेंगे, as both lines are perpendicular, दोनों लाइन क्या है एक दूसरे के परपेंडिकुलर, ये लाइन और ये लाइन परपेंडिकुलर हैं। तो यहां पे क्या हो जाएगा, m1 मल्टीप्लाई m2 किसके इक्वल होगा, माइनस वन के, ठीक है ना, कोई दिक्कत नहीं है। m1 की वैल्यू देखो क्या है, b माइनस एट अपॉन में a minus three multiply m one की वैल्यू क्या है, माइनस का one by three is equal to क्या होना चाहिए, माइनस का वन।
इसको सिंप्लीफाई कर लो। अब माइनस वन की मल्टीप्लाई करेंगे, देखो यहाँ पे मल्टीप्लाई में है माइनस वन, यहाँ पे भी माइनस है, माइनस से माइनस कैंसिल हो जाएगा। तो यहाँ पे देखो b माइनस एट की वन से मल्टीप्लाई की b माइनस एट, यहाँ पे थ्री की ए इससे अंदर मल्टीप्लाई करेंगे three a minus nine is equal to one. तो क्या आ गया b minus eight is equal to three a minus nine. इसको इस तरफ लेके जाएंगे तो क्या हो जाएगा थ्री ए माइनस बी और माइन इज इक्वल टू वन. इसको सिंप्लीफाई कर लेना, बी को उस तरफ ले गए, माइनस नाइन को इस तरफ ले आए, ठीक है, थ्री ए माइनस बी हो जाएगा, माइनस नाइन को इस तरफ लेके आए, प्लस का नाइन, नाइन में से एट गया वन। तो ये इक्वेशन आ गई मेरे पास। अब मुझे ए और बी की वैल्यू निकालनी है। एक इक्वेशन तो आ गई मेरे पास, इक्वेशन नंबर फर्स्ट। अगर कोई ऐसे ही ए और बी की फॉर्म में मुझे एक और इक्वेशन मिल जाए तो मैं इजीली सिंप्लीफाई कर सकता हूं या नहीं ए और बी को, ठीक है। तो वो कैसे निकलेगी, अब देखो ध्यान से, जो इमेज बनी है P की A पॉइंट पे, तो ये जो पॉइंट होगा ये मिड पॉइंट होगा या नहीं होगा? प्लेन मिरर है, साइंस में पढ़ते हैं हम, जितने डिस्टेंस पे ऑब्जेक्ट रखी है उतने ही डिस्टेंस पे हमारी इमेज फॉर्म होगी। क्लास टेंथ में पढ़ी है आपने, इलेवन ट्वेल्थ में भी फिजिक्स में अगर ट्वेल्थ में देखोगे, ट्वेल्थ में आएगी आपके अभी ऑप्टिक्स में, तो यहाँ पे जो भी जितने डिस्टेंस पे ऑब्जेक्ट रखी है उतने ही डिस्टेंस पे हमारी इमेज फॉर्म होगी। तो ये जो पॉइंट है ये क्या होगा हमारा मिड पॉइंट, क्या होगा ये हमारा मिड पॉइंट, इसको मान लेते हैं एम। तो यहां पे क्या करेंगे हम, mid point of mid point of AP क्या हो जाएंगे, एम के जो पॉइंट होंगे x comma y is equal to, वो किसके इक्वल हो जाएंगे a plus three by two, और दूसरा पॉइंट क्या हो जाएगा b plus eight by two. होंगे या नहीं होंगे, कोई दिक्कत हो तो बता दो। X one plus x two by two, y one plus y two by two. अब ये जो पॉइंट है किसके ऊपर है, इस लाइन के ऊपर है, है या नहीं? तो ये पॉइंट इस इक्वेशन को सेटिस्फाई करने चाहिए क्योंकि इसके ऊपर पॉइंट है ये। तो बस क्या करेंगे, इन एक्स और वाई की वैल्यू को इसके अंदर पुट कर लो तो हमारी ए बी की फॉर्म में एक और इक्वेशन आ जाएगी। तो यहां पे क्या करेंगे, इनको put in x plus three y equal to seven के अंदर इसको पुट करेंगे। चलो पुट करते हैं, देखते हैं क्या इक्वेशन आती है हमारे पास। x की जगह क्या पुट करेंगे, a plus three by two plus में y की जगह क्या पुट करेंगे, three into b plus eight by two is equal to seven. ठीक है, यहाँ पे a प्लस थ्री है प्लस में यहाँ पे एलसीएम जो आएगा टू आएगा, टू की डायरेक्ट इस तरह मल्टीप्लाई कर लो, थ्री के अंदर मल्टीप्लाई करेंगे, थ्री की बी से मल्टीप्लाई की थ्री बी प्लस में एट थ्री जा twenty four is equal to seven two जा क्या हो जाएगा फोर्टीन।
दोनों का एलसीएम सेम आएगा, टू टू आएगा तो ऊपर ए प्लस थ्री प्लस में three into b plus eight आएगा और टू की मल्टीप्लाई हो जाएगी राइट साइड। तो यहाँ पे इक्वेशन क्या बन गई हमारी, a plus three b is equal to, ये फोर्टीन है, ट्वेंटी फोर और थ्री क्या हो गया ट्वेंटी सेवन, इस तरफ जाएगा माइनस ट्वेंटी सेवन हो जाएगा, तो फोर्टीन माइनस ट्वेंटी सेवन क्या आ जाएगा माइनस का थर्टीन, इक्वेशन नंबर सेकंड आ गई। सिंपल है, कर लोगे ना आसानी से आप ये कैलकुलेशन, तो कोई दिक्कत की बात नहीं है। अब इक्वेशन फर्स्ट और इक्वेशन सेकंड को दोनों को सिंप्लीफाई करके हम ए और बी की वैल्यू नहीं फाइंड आउट कर सकते। चलिए देखते हैं, करते हैं फाइंड आउट। नेक्स्ट पेज पे यहाँ पे जो दोनों इक्वेशन आई है हमारी क्या क्या आई है, एक तो three a minus b equal to one आया है, three a minus b equal to one, और जो दूसरी इक्वेशन आई है हमारी वो क्या आई है, a plus three b equal to minus thirteen, a plus three b equal to minus का थर्टीन। इन दोनों को क्या करना है अब सिंप्लीफाई। तो इनमें तो कोई भी कोफिशिएंट इक्वल नहीं है, तो ऊपर वाली इक्वेशन को क्या करो मल्टीप्लाई बाय थ्री कर लो, तो क्या इक्वेशन बन जाएगी nine a minus nine a minus three b is equal to three, और ये क्या बन जाएगी हमारी a plus three b equal to minus का थर्टीन। हवा ज़्यादा चल रही है, बहुत ज़्यादा। अब इनको सिंप्लीफाई कर लो, थ्री बी से थ्री बी कैंसिल हो जाएगा हमारा, नाइन ओ नाइन ए में ए ऐड करेंगे तो क्या हो गया ten a is equal to minus thirteen में से थ्री गया तो माइनस का टेन, ए की वैल्यू क्या आ जाएगी माइनस का टेन बाई टेन, मीन्स क्या आ गई a is equal to minus का वन। किसी भी इक्वेशन के अंदर पुट कर लो, बी की वैल्यू आ जाएगी। देखो अब three a minus b is equal to क्या था हमारा वन के इक्वल, यहाँ पे ए की वैल्यू माइनस वन पुट करो तो three into minus one minus b equal to one, तो माइनस वन से मल्टीप्लाई करेंगे minus three minus b equal to one, minus three को राइट साइड लेके जाओ minus b equal to one plus three, तो माइनस बी इक्वल टू क्या हो गया फोर, और बी इज इक्वल टू क्या हो जाएगा माइनस का फोर। तो पॉइंट जो आगे हमारे पॉइंट ऑफ इमेज क्या थे हमारे a into a comma b मानने थे हमने, तो क्या आगे हमारे पॉइंट ए की वैल्यू क्या है माइनस वन, बी की वैल्यू क्या है माइनस का फोर, ये हो जाएंगी हमारी इमेज। अब आपको वैसे भी क्लियर हो गया है, देखो हमारा आंसर करेक्ट आया है। जो भी हमारे पॉइंट थे वो दोनों के दोनों क्या थे थ्री कोमा एट पॉजिटिव, उसके अपोजिट जो पॉइंट होंगे वो क्या होंगे नेगेटिव। तो minus one comma minus four क्या आ गए हमारे इमेज के पॉइंट। आई होप क्वेश्चन आपको क्लियर हो गया है। कोई भी डाउट किसी प्रकार का लगता है तो आप मुझे कमेंट करके पूछ सकते हैं, अदरवाइज चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, लाइक कीजिए और बहुत सारा शेयर कीजिए। Thank you students for your love and support for this channel. Thanks.